यूनिक आइडेंटिफिकेशन डिजिट यानी हुआइडी के विरोध में हापुर के सर्राफ़ा व्यापारी सौमवार को हरताल पर रहे इस सांकेतिक प्रदशन में प्रतिस्थानों को व्यापारियों ने बंद रखा जिससे करोडों का कारोबार प्रभावित हुआ बतारी कि सर्राफ़ा एस्सेशन हापुर का कहना है कि उन्हें हॉल मार्किंग कानून सुईकार है लेकिन हुएडी से उन्हें काफी समस्या होंगी जिसका वो विरोध कर रहे हैं यह इसा था कि स्यापार जो हमारा बहुत अच्छा चलता था इसमें हम जैसे जुकंदार को इमानदारी से काम कर रहे हैं उनको कोई दिक्कत नहीं अबी भी हुएडी इस पहीं उनीक फोड लाए है है यह उस्से बहुत ज्यादा दिक्कत होने काविशे है इसे एक-एक समान का जो होल मार्किंग सेंटर पर भेजेंगे तो होकर आने में लाने लेजाने में रुखने का डरत है, व्यापारी को कोोई सुधिधा नहीं मिल पा रही है, प्रुक्शा की, और सब यूनिक पीस कर Пर म कैसे सब स्क बेच पाएंगे, तो इसे छोटे व्यापारी भी खतम30 हो जाएंगे. एक वालमार्क के साथ खोट भी आ जाएगा जिसे आप खेल कर दिखके होगे यह कब सोच के बनावा एक इसा है क्या है इस को तुरंट से घटाएगारान। और चोटे से चोटे बड़े से बड़े मैनुफेक्ट्र से लेके घरायक तक का हर वैपारी हर दुकंदार हर ग्रायक परिशान है जिसके वैसे किसी नहीं भी एच्छी आईडी का उल्माक नहीं लिया है और नाहीं इसका पुल नंबत लिया जाएगा सरकार से अनुरूद है क गोल्ड होलमार्क नीती के विरोध में कारोवारियों ने सोमवार को हड़ताल की इस दोरां दुकान पर पांचुरे खरीदवारों को निराज होकर वापस लोटना पड़ा सर्राफा वेबारियों की मांग है कि हॉलमार्किंग नीती लागूर है लेकिन एश्यू आइडी को वापस लिया जाए कि हॉलमार के लुकान के लाखस दूपर वे लागूर है的